वेलकम तु न्यू लेसेन मैं पास्ट में आपसे एक चीज के बारे में बात कर चुका हूँ बट काफी लोगों को फिर भी डाउट रहता है उस चीज के उपर so I just wanted to cover that thing again so अब डाउट क्या है कि हमारा बजट क्या होना चाहिए यह सर्च कैमपेंड के लिए या हमारा बजट क्या होना चाहिए यूट्यूब कैमपेंड के लिए बजट पे लोगों को लेके काफी डाउट है कि क्या उन्हें बजट रखना चाहिए देखो अब आपका बजट क्या होना चाहिए यह डायरेक्टली डिपेंड है आपके गोल पे ठीक है जी जो आपका बजट है वो depend करता है आपके गोल पे अगर आपका गोल है महीने में एक करोड रिवेन्यू तो आपका बजट कुछ और होगा अगर आपका गोल है महीने में दो करोड कर रिवेन्यू तो आपका बजट कुछ और होगा अगर आपका गोल है दस लाग कर रिवेन्यू तो आपको बजट कुछ और रखना पड़ीगा बजट हर सिटुएशन में सेम नहीं हो सकता अब होता क्या है problem क्या है कि जो majority लोग है उनके goals बहुत बड़े हैं बट उनका जो marketing budget वो comparatively उनके goal के सामने बहुत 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 चोटा है बहुत चोटा है बहुत कम है और उनकी expectation जो होती है उसे वो बहुत ज़्यादा होती है लोग अगर 500 रुपए daily के लगा रहे है वो expect करते हैं कि अब 500 रुपए लगा रहा हूं तो मेरा daily 15,000 का revenue आना चाहिए 20,000 का revenue आना चाहिए 10,000 का revenue आना चाहिए 5,000 का revenue आना चाहिए ऐसा नहीं होता इतनी high expectation वो set करते हैं कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन campaigns वो result deliver कर सकते हैं but ultimately campaigns fail होते हैं ultimately campaigns काम करना बंद कर देते हैं right तो आपका जो budget है वो हमेशा आपके goal के हिसाब से set होना चाहिए अब एक चीज़ simple देखो suppose करो कि आपका goal है lead generate करना और ठीक है जी आपका goal क्या है lead generation right से आप body building trainer हो और आप महीने के 5000 leads generate करना चाहते हो ठीक है अब मैं साथ में जरा calculator एक उपन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको calculation करके दिखाऊ हूँ perfect suppose करो आप महीने के 5000 leads generate करना चाहते हो और आपका conversion rate है 10% ठीक है जी आपका conversion rate कितना है 10% मतलब अगर आपके website पे 100 लोग आते हैं तो उसमें से 10 आपकी leads बनते हैं ठीक है तो आपका conversion rate है 10% और आपको total leads चाहिए 5000 अब इस हिसाब से आपको monthly traffic कितना चाहिए 5000 divided by 10% आपको महीने में 50,000 लोग अपनी website पे भेजने होंगे तब जाके आप 5000 leads generate कर सकते हैं ठीक है अब मानों कि एक click आपका 30 रुपए का है तो आपका budget कितना होना चाहिए देखो simple calculation कर लो पचास अजार into 30 कितना हो गया 15,000,000 ठीक है जी आपका budget होना चाहिए 15,000,000 रुपए अब अगर conversion rate को आप और बढ़ाओ मान लो conversion rate हो गया 20% तो अब आपको 50,000 लोग नहीं चाहिए आपको चाहिए 25,000 लोग और budget 15,000,000 नहीं चाहिए budget चाहिए 7,000,000 तो simple calculation है आप पहले अपना goal decide करो then आप अपना budget decide करो अभी लोग क्या करते हैं वो उल्टा काम करते हैं वो कहते हैं कि भाईया वो पहले budget decide करते हैं और then वो कहते हैं कि ठीक है मैं 100 पर लगाऊंगा आज और मुझे चाहिए भी यह पांजर करेंगा उल्टा नहीं चलाना आप तो पहले goal decide करो and based on goal decide your budget अगर दोनों चीजें सही नहीं है गोल कुछ और है बजट कुछ और है अब मार्क्स तो लाना चाहते हो बोर्ड में 99 परसेंट पढ़ते हैं एक दिन भी नहीं हो तो नहीं आने वाले 99 परसेंट हाना तो सबसे पहले आपको goal decide करना है then decide your budget जो की वो आपको help करें आपके goal तक पहुचने के लिए ठीक है जी तो अगर आप हमेशा ऐसे करोगे तो कोई budget decide करना is not a problem अब साड़े साथ लाग अगर महीने का budget है तो साड़े साथ लाग भई 30 कर दो daily का budget आ जाएगा है ना मैं सिंपल साड़े साथ लाग divided by 30 कर दो तो daily का मेरा budget हो गया 25,000 पर day मुझे अपने marketing में लगाना है 25,000 पर बहुत ही बहुत ही जादा सिंपल ठीक है तो यह आप mistake मत करना जो कि बाकी लोग करते हैं हमेशा आपका जो budget है वो सही चूज करो ठीक है thank you so much for watching this video